बश्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे सर्वो मोटर जिसे हम कंट्रोल मोटर के नाम से भी जानते हैं उसके दो महत्तपून टाइप DC सर्वो मोटर और AC सर्वो मोटर के बीच में क्या डिफरेंस होता है AC servo motor अगर हम बात करें दो type की होती है 2 phase AC servo motor और 3 phase AC servo motor तो हमने कुछ factor को consider किया है जिसके आधार पर देखेंगे कि कैसे DC servo motor AC servo motor से अलग होती है सबसे पहले जैसे की नाम से ही पता चलता है DC कि जो DC servo motor है इसको operate करने के लिए हमें DC power source की आवशकता होती है जैसे की batteries और जो AC servo motor है इसके लिए जो power supply होती है वो AC power source होता है अगर हम operation की बात करते हैं जो DC servo motor का जो operation है वो काफी noisy operation होता है लेकिन जो AC servo motor का जो operation होता है वो काफी stable और smooth होता है अगर हम performance की बात करते हैं तो DC servo motor में जो performance होती है वो सिरफ voltage पर ही depend करती है लेकिन AC servo motor में जो performance होती है वो voltage और frequency इन दोनों पर depend करती है उसके बाद है stability, stability का मतलब है कि जो DC servo motor है ये कम stable होती है क्योंकि इसमें जो stability से सम्मंदित बहुत सारी problem होती है लेकिन AC servo motor ये ज़्यादा stable होती है इसमें कम problem होती है stability से related maintenance की अगर हम बात करते हैं जो DC servo motor होती है इसमें commutator का इस्तेमाल किया जाता है जिसके कारण हमें frequently maintenance की आवसकता पड़ती है लेकिन AC servo motor में commutator की absence होने के कारण इसमें regular maintenance की आवसकता नहीं होती तो कम maintenance इस case में करनी पड़ती है उसके बाद है weight weight की अगर हम बात करें जो DC servo motor होती है काफी heavy weight होती है और size में भी बड़ी होती है लेकिन जो AC servo motor होती है ये weight में hulky होती है और size में भी ये small होती है speed and torque DC servo motor की speed है वो limited होती है, torque भी इसका limited होता है लेकिन जो AC servo motor होती है इस case में torque काफी strong होता है और इसकी जो speed होती है वहे भी high speed होती है efficiency की अगर हम बात करें DC servo motor की efficiency जदा होती है AC servo motor की efficiency कम होती है drift की अगर बात करते हैं तो DC servo motor के case में drift होता है क्योंकि इसमें हम जो amplifier यूज करते हैं उसमें drift होता है लेकिन AC servo motor के case में जो AC amplifier होते हैं उसमें drift का इस्तेमाल नहीं होता मतलब की no drift रेडियो फ्रिक्वेंसी नॉइस की अगर हम बात करें ये नॉइस लिखा हुआ है रेडियो फ्रिक्वेंसी नॉइस DC सर्वो मोटर के केस में ब्रसिज प्रड्यूस होते हैं जिसके कार्ण रेडियो फ्रिक्वेंसी नॉइस जनरेट होती है लेकिन AC servo motor में यह जो radio frequency noise से यह है नहीं होती अब बात करते हैं application की इन दोनों motor को कहां कहां इस्तेमाल किया जाता है DC servo motor को wood working में, material handling में, medical equipment में, door opening में, floor policing में, rope manufacturing में coordinate measuring machine में इसका इस्तेमाल किया जाता है बहुत सारी application है उसी प्रकार से जो AC servo motor है इसका इस्तेमाल हम welding robot में करते हैं simulator में करते हैं, semiconductor equipment में इसका इस्तेमाल किया जाता है machine tool में इस्तेमाल करते हैं, special purpose machines में इसका इस्तेमाल किया जाता है packing and food process machine में, medical devices में, defense industry में, injection molding machine में, servo press machine में steel processing machine में इसका इस्तेमाल किया जाता है तो दोस्तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss किया DC servo motor और AC servo motor के बीच में क्या difference होता है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं, share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, students के साथ और channel को subscribe करना ना भूलें, जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे कर दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों के साथ